Welcome back एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raja cricket prediction में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बिग बैश लीग 2022-23 के मैच नंबर 28 यानी 28 की, मैच नंबर 28 जो खेला जाएगा 4 जनवरी 2023 सिडनी सिक्सर्स और ब्रिस्बेन हीट के बीच। ये खेला जाएगा नॉर्थ सिडनी ओवल सिडनी में, इसका जो वेन्यू रहेगा सिडनी रहेगा। ये इस बिग बैश का पहला मैच है जो इस ग्राउंड पर खेला जा रहा है और यहाँ पर मतलब मैच बहुत कम खेले गए हैं, ठीक है ना, छोटे मोटे मैच खेले गए हैं। तो इस वीडियो में हम बताने पाएंगे आपको कि सिडनी सिक्सर स्ट्रॉन्ग है या ब्रिस्बेन हीट स्ट्रॉन्ग है, कौन सी टीम मैच जीत सकती है, कौन सी टीम की प्लेइंग स्ट्रॉन्ग क्या रहेगी, कौन कौन सी टीम में कौन कौन से प्लेयर की प्लेयर्स की भूमिका निभाएंगे। तो दोस्तों पूरी वीडियो देखें, वीडियो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। उससे पहले आपके सामने हमारा व्हाट्सअप नंबर है चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे, नंबर को नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, ये आपके काफ़ी काम आने वाला है। टेलीग्राम पर हमें फॉलो करें, टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन कर लें, वहाँ आपको विनर टीम वगैरह हम प्रोवाइड कराते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम ब्रिस्बेन हीट के बारे में। देखो ब्रिस्बेन हीट की टीम आ, ओपनिंग करेंगे जोस ब्राउन और वन डाउन पर रहेंगे कोलिन मुनरो, ठीक है, ये इनकी ओपनिंग रहेगी। अब ओपनिंग के बारे में आपको पता ही होगा कि जो जोस ब्राउन हैं बहुत तेज़ खेलते हैं, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं। लास्ट मैच में बहुत अच्छी पारी खेली थी इन्होंने, बाईस गेंदों में साठ पैंसठ रन बनाए थे, ठीक है। कॉलिन मुनरो भी आप जानते हो तेज़ खेलते हैं, अभी उतनी फॉर्म में है नहीं, बट हाँ अच्छे बल्लेबाज हैं। तो ये इनकी ओपनिंग हो गई, ओपनिंग इनकी बहुत अच्छी है। और वन डाउन पर हैं नाथन मैक्स सुनी, ये भी तेज़ खेलते हैं, वन डाउन पर उन्होंने भी कम से कम सत्तर पचहत्तर अस्सी रन की पारी खेली थी। नंबर चार पर आते हैं सैम बिलिंग्स, नंबर पाँच पर हैं जिमी पैरसन, दोनों मिडिल ऑर्डर के अच्छे बल्लेबाज हैं। सैम बिलिंग्स ने तो एक मैच जिताया भी है। आ, नंबर छः पर है रोस वाइटली, ऑलराउंडर हैं, बैटिंग तेज कर लेते हैं लेकिन अभी अच्छी परफॉर्मेंस दे नहीं पाए हैं इस लीग में। आ, नंबर सात पर आते हैं जेम्स बेजली, ये बल्लेबाज अच्छे हैं, ठीक है, ये बैट्समैन अच्छे हैं इस नंबर के लिए, तेज़ खेलते हैं और टीम के लिए अपना योगदान देते हैं। ये सात नंबर तक प्रॉपर बल्लेबाज हैं। माइकल नेसर भी बल्ला घुमा लेते हैं, लेकिन ये बॉलरिंग में ही काउंट करेंगे तो नीचे बॉलिंग है, माइकल नेसर हैं, मार्क स्टैनली हैं और नंबर दस पर हैं मिशेल स्वेप्सन, स्पिनर हैं इस टीम के। नंबर ग्यारह पर हैं मैथ्यू कुनेमन। तो ये टीम है, टीम स्ट्रॉन्ग लग रही है लेकिन स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस देखने को मिली नहीं है। क्यों? क्योंकि छः मैच खेल चुकी है अभी तक, दो मैच ये जीती है, दोनों ही मैच अपने होम ग्राउंड पर जीती है, बाकी चार मुकाबले ये हार चुकी है। दूसरी तरफ की बात करें सिडनी सिक्सर, सिडनी सिक्सर ने सात मुकाबले खेले हैं, सात में से चार मुकाबले जीते हैं, ठीक है।
और तीन मुकाबले हारी है। इन दोनों के बीच एक मुकाबला और हुआ था अभी सिडनी सिक्सर और ब्रिस्बेन हीट के बीच में तीन चार दिन, दो तीन दिन पहले। उस मुकाबले में सवा दो सौ रन बनाए थे ब्रिस्बेन हीट ने पहले खेलते हुए और सिडनी सिक्सर चेस नहीं कर पाई थी, चेस करते करते रह गई थी, 209 रन तक पहुंच गई थी। तो मैच बहुत बढ़िया हुआ था, तो उम्मीद है ये मैच भी बहुत अच्छा होगा। तो बात करें सिडनी सिक्सर्स की, जेम्स विंस और जॉस फिलिपे ओपनिंग करेंगे। वन डाउन पर डैनियल ह्यूज हैं, अच्छे बल्लेबाज हैं, मौका मिला है इन्हें अब, ठीक है, तो ये अच्छी पारी खेलेंगे और मुझे लगता है कि ओपनिंग में से एक पेयर रन बनाएंगे। देखो मैंने जेम्स विंस बोला था एक वीडियो में कि जेम्स विंस से ओपनिंग करानी चाहिए इन्हें सिडनी सिक्सर की। सिडनी सिक्सर के लिए अगर ओपनिंग करेंगे तो रन बनाएंगे और लास्ट मैच में देखा होगा आपने तीस चालीस रन अच्छे वाले बनाए थे जेम्स विंस ने, तो वन डाउन पर नहीं खेल पा रहे थे, यही इनके लिए सही जगह है ओपनिंग। दूसरी तरफ नंबर चार पर है फिर मोइस हेनरिक्स, कप्तान है इस टीम के, अच्छे बल्लेबाज हैं, तेज़ खेलते हैं, एक मैच में फिफ्टी मार चुके हैं। नंबर पाँच पर हैं सबसे भरोसेमंद मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज जॉर्डन सिल्क। ये मैच जीतने ही वाले थे अगर एक वो विवादित जो कैच था वो कैच आउट नहीं हुए होते जॉर्डन सिल्क, ठीक है। वो क्रिकेट में होता रहता है अप एंड डाउन, वो जो भी फैसला था अंपायर्स का वो सबको मानना होता है, बट वो विवादित कैच था एक, ठीक है। नंबर छः पर है डैनियल क्रिश्चियन, उम्मीद है कि ये मैच में कुछ करेंगे, बड़ा नाम है, खेल रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं लेकिन फिर भी खेल रहे हैं क्योंकि बड़ा नाम है। जिस दिन चलेंगे भाई उस दिन का नाम का डंका बजेगा मैच में, देख लेना आप, हो सकता है इस मैच में ये परफॉर्मेंस दें। नंबर सात पर है हैडन खेर, अच्छे बल्लेबाज हैं, तो सात नंबर तक इनके पास बल्लेबाजी है। सीन अबॉट भी बल्ला घुमा लेते हैं, लेकिन इन्हें हम बॉलिंग में काउंट करेंगे तो बॉलर में सीन अबॉट हैं, जैक्सन वर्ड हैं, वैन डोरासिस हैं, इजराहुल हक नवीद हैं। ये इनके प्लेइंग इलेवन है। प्लेइंग इलेवन की बात करी जाए तो मुझे सिडनी सिक्सर की प्लेइंग इलेवन मजबूत नज़र आती है ब्रिस्बेन हीट से, और अकॉर्डिंग टू मी मुझे लगता भी है कि सिडनी सिक्सर की टीम भारी पड़ेगी ब्रिस्बेन हीट पर। अब बात करते हैं PITCH REPORT की North Oval, North Sydney Oval Sydney के बारे में। देखो सबसे बहुत बढ़िया चीज़ आपको दिखा देता हूँ मैं कि आपके सामने जो स्क्रीन पर दिख रहा है सब में जीरो जीरो लिख रहा है। अब आप सोच रहे होगे यार भाई ने जीरो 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 क्यों डाला है, वो इसलिए डाला है क्योंकि अभी इस ग्राउंड पर कोई भी मैच नहीं हुआ है, सिर्फ वुमेन के बिग बैश के मैच कुछ हुए थे बस। वो ये रग्बी खेलने के काम में आता था ग्राउंड, लेकिन इसे बनाया गया है क्रिकेट के लिए। तो ये उसका जो कैसा है मैं थोड़ा पिच का बिहेव बता देता हूँ। जो इसकी पिच है, ठीक है ना, वो बाउंस वाली है, ट्रूली बाउंस है इसमें। Facility the batter to the play their aggressive stroke, जो मदद करती है, ठीक है, बैटिंग को अग्रेसिव शॉट खेलने के लिए, यानी बैटिंग को सपोर्ट करेगा ये wicket. The shorter boundaries and quick outfield will further add the added advantage for the batters, यानी कि जो छोटी बाउंड्री है इसकी और जो बहुत क्विक आउटफील्ड है, यानी बहुत फास्ट आउटफील्ड है, बैट इन बैट से लगी बॉल एकदम बाउंड्री पहुंचने वाला आउटफील्ड है, तो ये सब चीज़ें मदद करती हैं बैटिंग के लिए। तो फाइनली यही कहूँगा कि हाई स्कोरिंग मैच हो सकता है और ये जो विकेट है बैटिंग को सपोर्ट करेगा।
अब बात करें हेड टू हेड मुकाबलों की, अभी तक इन दोनों टीमों के बीच में सत्रह मुकाबले खेले गए हैं। चार बार ब्रिस्बेन हीट ने जीता है और बारह बार जीती है सिडनी सिक्सर की टीम। तो बहुत बड़ा अंतर है। तो मुझे लगता है इस मैच में भी सिडनी सिक्सर के जीतने के चांस साठ परसेंट है, ब्रिस्बेन हीट के चालीस परसेंट है। अब आगे चलते हैं, एक बार क्रिस की प्लेयर्स की तरफ नज़र डाल लेते हैं। की प्लेयर्स उन भाइयों के लिए है जो प्लेइंग इलेवन या फिर DREAM11 वगैरह बनाते हैं। तो ब्रिस्बेन हीट में कॉलिन मुनरो, जॉस ब्राउन में से एक बल्लेबाज रन बनाएगा। सेम बिलिंग्स को मैंने रखा है, जेम्स बेजले को रखा है मैंने की प्लेयर्स में, और बॉलिंग में माइकल नेसर और मिशेल स्वैप्सन को रखा है। सिडनी सिक्सर की बात करें दूसरी तरफ डैनियल ह्यूज और जॉस फिलिपे, जेम्स विंस और जॉर्डन सिल्क, इन चार बल्लेबाजों को मैंने की प्लेयर्स में डाला है। बॉलिंग की बात करें तो बैन ड्वार्शुइस और सीन अबॉट को मैंने डाला है। ठीक है, तो ये बारह की प्लेयर्स हैं, छः छः दोनों टीमों के। जिसको भी ग्रैंड लीग या फिर DREAM11 वगैरह बनानी है वो यहाँ से अपने प्लेयर पिकअप कर सकते हैं या उनको काफ़ी हेल्प करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले चैनल को SUBSCRIBE कर लो, वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक करो और बेल आइकन को ऑन कर लो, जिससे कि और भी वीडियो मैं आपके लिए डेली बनाऊँ वो आप तक notification मिले, आपको पहुँचे। विनिंग टीम आपको टेलीग्राम और Whatsapp पर मिल जाएगी, ज्वाइन कर लेना। चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे हमारा Whatsapp नंबर है, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाकर ज्वाइन करिए। चलिए दोस्तों बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।